नमस्कार दोस्तों, UPPSC Daily News में आप सभी लोग का स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं बहुत मौज में होंगे, चौड़े से एकदम कहीं ना कहीं बैठ कर के खा पी रहे होंगे। वैसे मैं आप सभी लोग से कुल डिस्कस करना चाह रहा हूं कि प्रश्नों में जो आपत्ति है, चैनल पे एक भाई हैं जिन्होंने बड़ी बड़ी श्योरिटी के साथ में भेजा है, कुल सोलह प्रश्न उन्होंने भेजा है जिसमें आपत्ति होनी चाहिए। और उन्होंने बहुत रिक्वेस्ट किया था कि आप के वो जो प्रश्न हैं उनके प्रश्नों को मैं आप सभी लोग के साथ डिस्कस करूं और वीडियो बनाऊं। लेकिन ये डिस्कस जो करना है मेरा, सिर्फ डिस्कस करना नहीं है। आप सभी लोग भी कुछ कर रहे हैं या बस वीडियो देख रहे हैं, सर्च कर रहे हैं, तमाम प्रकार के जो चैनल हैं उन चैनलों को सिर्फ और सिर्फ वीडियो देख रहे हैं, कौन क्या बता रहा है, कटाप क्या चला जाएगा, आज फला व्यक्ति ने क्या कहा। एक ठो तो पागल आदमी है जो दिन भर न्यूज़ समाचार देता रहता है भाई साहब, दिन भर इतना समाचार है कहाँ पे लोगों के पास, समझ नहीं आ रहा। और मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है उन लोगों को देख करके कि यार इतने लोग उस पर देखते हैं भाई, गजब के खलिया रहे, यही खा, यही खाली समय में ये काम करते हैं। सवेरे बनाए खाना, शाम को बनाए खाना, दोपहर में सोए, भाई रतिया में जिनकी शादी हो गई है वो मेहरारू बतियाँ हैं, जिनकी शादी नहीं हुई वो गर्लफ्रेंड से बात कर रहे हैं, और जिनकी जिनके पास कुछ नहीं है वो जुगाड़ वाली बातें कर रहे हैं। मतलब चल क्या रहा है। अभी हम थोड़ी देर पहले ही देखें कुछ लोग की यही स्थिति अवस्था, इसीलिए हम आपसे ये चीज़ें शेयर कर रहे हैं। मन में आ गया, वरना ऐसी बातें मैं चैनल के माध्यम से करता नहीं हूँ। मैं अभी जस्ट देख करके ही आ रहा हूँ, वो चीज़ें जस्ट देख करके आ रहा हूँ, इसलिए मैंने ये सारी चीज़ें आप सभी लोगों से डिस्कस की हैं। अब आप सभी लोग क्या करते हो, दिन भर न्यूज़ सर्च करते हो, दिन भर देखते हो, खुद खुद तो कुछ करना नहीं है। फिर अब कमेंट बॉक्स में कमेंट करोगे सर कि कुछ रास्ता बता दें कैसे। अरे यार हर एक चीज़ मैं रास्ता तो आप सभी लोग को एक मिनट में बता दूं, लेकिन अकेला क्या बोलते हैं, कहावत नहीं है, एक कहावत है ना, अकेला चना भार नहीं फोड़ता है। कहावत पता नहीं कितने लोगों ने सुना है, कितने नहीं सुने हैं, हमें नहीं पता। तो वही हाल है, ठीक है। तो कृपया करके अकेले मैं सामने नहीं आना चाह रहा हूँ। जितने भी लोग मेरे से जुड़ करके सामने आना चाहेंगे, चाहे हज़ार हों, चाहे डेढ़ हज़ार हों, चाहे दो सौ हों, चाहे पाँच सौ, कितने भी संख्या हो, तो इसमें मैं अकेला चना नहीं बनना चाह रहा हूँ, ठीक है। आप सभी लोग स्वयं किसी एक चीज़ को पकड़ें, जैसे यूपीएसआई की हम अगर वैकेंसी की बात कर लें, सरकार की तरफ से उसमें काफ़ी ऐसे अभ्यर्थियों को सर, पहली बात तो मैं आपसे ये भी बता देना चाह रहा हूँ कि इस बार सरकार को इतना गलत नज़रिए से छात्र देख रहे हैं, इतना गलत नज़रिए से सरकार जितनी बेचैनी से कोरोना का इंतज़ार नहीं कर रहे हैं कि थर्ड वेव आने के क्या चांसेस है, उतनी बेचैनी से इंतज़ार कर रहे हैं कि चुनाव कब होगा। सरकार के पास भी ये मैसेज जाना चाहिए, वीडियो जाना चाहिए, आप सभी लोग के माध्यम से जाना चाहिए, चाहे जैसे भी करके, कि इस समय जो छात्र हैं वो उतनी ही बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं कि चुनाव कब होगा। मन में बहुत सी सारे उनके चीज़ें हैं कि क्या हो रही है, क्या नहीं हो रहा है, सारी चीज़ें। हालांकि मेरा वो काम नहीं है डिस्कस करना। मैं बात करूंगा उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरफ से ro aro 2021 के पेपर को लेकर के। अभी दो दिन पहले मैंने एक वीडियो दिया था जिसमें थार पारकर और भदावरी की एक मैंने थंबनेल बनाई थी। उस थंबनेल को काफ़ी अच्छे अच्छे बड़े बड़े यूट्यूबर हैं जो यूज कर, कर रहे हैं। मुझे कोई इसमें दिक्कत परेशानी नहीं है बिल्कुल भी। जो अच्छी चीज़ें हैं, जो छात्र हित में है, जिससे भला हो सकता है, सारी चीज़ें आप सभी लोग ले भैया, मुझे कोई दिक्कत नहीं। और जिन चैनलों के माध्यम से यूज हुआ है वो एक्चुअल में अच्छे चैनल हैं, आप सभी लोग उनको फॉलो कर सकते हैं, सही है, कोई दिक्कत नहीं है। हम बात करेंगे कि आप सभी लोग क्या कर रहे हैं, किसी से मिल रहे हैं, क्या कर रहे हैं, आपत्ति भेज रहे हैं कि नहीं भेज रहे हैं। मुझे तो खुद नहीं पता है कि क्या कर रहे हैं आप सभी लोग। लोग एक दूसरे का सिर्फ हम देख रहे हैं, चेहरा देख रहे हैं कि हम उनका इंतज़ार कर रहे हैं, वो कब बोले कि कब चल रहा है, क्या करना है क्या नहीं है। बस सारी एकदम फैक्चुअल बातें हैं जो लोग एक दूसरे के साथ कर रहे हैं। एक्चुअल में काम कुछ नहीं कर रहे हैं, लेकिन फैक्चुअल ये है कि एक दूसरे का चेहरा देख रहे हैं, सर ये चीज़ें आपत्ति आई थी, ये चीज़ें हैं। फिलहाल हम अभी आपसे लोग से 16 क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे। आपकी क्या राय है, वो जो व्यक्ति विशेष ने कमेंट किया है उस पर आप सभी लोग बताइएगा। उनके कमेंट जो भी आपत्ति वाले प्रश्न हैं वो प्रश्न भी मैं आप सभी लोग के साथ डिस्कस करूंगा, क्योंकि आप ही आप सब लोग बहुत पढ़वैया हैं, आप सभी लोग अच्छे से समझ सकते हैं कि कौन-कौन से प्रश्न में है कि नहीं है। मैंने तो पेपर भी नहीं देखा ro aro का, ठीक है। तो चलिए मैं आप सब लोगों को दिखा देता हूं कि क्या है प्रश्न है। भैया उठ जाइए, एक्टिव हो जाइए, जिसको जो करना है टाइम क्लॉक बना लीजिए। जिस टाइम क्लॉक पे आप सब लोगों को खाना खाना है, खाना खाने के जस्ट बाद का कुछ अपने करियर को लेकर के टाइम क्लॉक बना लीजिए कि मुझे अब अगर पेपर देना है तो पढ़ाई कर लीजिए, पेपर दे के आ चुके हैं घर पे, उसमें कोई आपत्ति है, कोई विपत्ति है तो उसकी जो है तैयारी कर लें, समझ रहे हैं। तो टाइम क्लॉक, टाइम शेड्यूल जो आपका टाइम टेबल है उसको बना के रखें कि मुझे अगले सुबह उठकर ये करना है, सीधे उठ करके बकैती फिर सारी चीज़ें नहीं करनी शुरू कर देनी है।
चलिए हम आपसे लोग से क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चन है, क्या है। क्वेश्चन मैं स्क्रीन पे लिखूंगा नहीं, इतना समय नहीं मेरे पास, मैं बोलता चलूँगा, देखते चलिएगा कौन-कौन से प्रश्न मैं बोल रहा हूँ, कौन-कौन से सारी चीज़ें हैं, सुन लीजिएगा। और आप सभी लोग अपनी आपत्ति को भी एक प्रकार से डिस्कस करिएगा, क्योंकि ये देखिए चैनल नहीं है, एक माध्यम है, एक ज़रिया है लोगों से लोगों के पास, पास अपनी बात पहुंचाने का, ठीक है। तो आप सभी लोग सुनिएगा, कुछ लगे तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। कई ऐसे बैड एलिमेंट भी आएंगे जो चैनल को डिसलाइक करेंगे, कई ऐसे भी लोग होंगे जो उल्टा सीधा कमेंट भी करेंगे, कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला हमको, क्योंकि हम न्यूज़ समाचार और वीडियो उसी प्रकार से देते हैं, वही देते हैं जो मुझे सही लगता है। और आप सभी लोग जानते हैं मुझे क्या सही लगता है, वही चीज़ें सही लगती हैं जो छात्र हित में होती हैं। छात्र हित से हट करके मुझे कोई चीज़ें सही नहीं लगती हैं, चाहे किसी भी वीडियो को आप उठा करके देख सकते हैं। तो चलिए क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं। और मैं आपको स्क्रीन पे दिखाना चाहूँगा कि जो कमेंट है वो कमेंट है किसी कमेंट व्यू नाम के चैनल से, ठीक है। इन्होंने ये कमेंट किया है, आप सभी लोग स्क्रीन पे स्वयं देखिएगा ताकि बाद में ये ना हो कि भैया कोई दिक्कत परेशानी हो रही है। चैनल पे जो वीडियो बनी थी उस वीडियो पे ही ये कमेंट व्यू नाम से ही कोई व्यक्ति विशेष हैं जिनका कमेंट है। मैं सारे चैनल पे जितने छोटे से बड़े चाहे जो भी जुड़े मेरे चैनल पे व्यक्ति विशेष हैं, मैं उन सभी की उतनी ही कद्र करता हूं, हर एक व्यक्ति का, चाहे कैसा भी क्वेश्चन हो, चाहे कुछ भी हो। मैं उनको अगर लगता है मुझे लोगों से शेयर करने लायक नहीं, मैं खुद ही उनसे बहस कर जाता हूँ, ज्ञान दे देता हूँ, समझा देता हूँ। लेकिन कुछ लगता है कि आप सब लोग के साथ भी उनकी बात पहुँचानी चाहिए तो वो वीडियो भी मैं आप सब लोग के साथ शेयर करता हूँ, जैसे ये। अब देखिए इनकी जो प्रश्न है, पहला प्रश्न है भदावरी भैंस वाला, जो कि आप सब लोगों ने थंबनेल देखा होगा, बहुत चर्चित हो रहा है इस समय। बोडो संथाली लैंग्वेज वाला, अपवर्क फोर्स वाला जो है, ट्राइब डिस्ट्रिक्ट वाला, ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट वाला, जीवाश्म ईंधन के प्रश्न हैं वो, हाइड्रोजन सल्फाइड के हैं वो, गुजराल डॉक्ट्रिन वाला जो एक क्वेश्चन है शायद वो, यूपी में कृषि शस्य के लिए है। आठ, विदेशी यात्री, नौ, हिंदी में अनगाना गयांद, ठीक है, हिंदी के लिए है। ग्यारह नंबर जो क्वेश्चन है वो है एसटी जनसंख्या, बारह है जमींदार और दरोगा वाला इन्होंने लिखा है। देखिए स्क्रीन पे आप सभी लोग ये सारी चीज़ें देखते भी चल रहे हैं। तेरह इन्होंने दिया है ई राशन कार्ड के लिए, चौदह दिया है प्रयागराज किले पे जो कब्जा है ब्रिटिश ने, वो बता रहे हैं कि कब हुआ क्या है। मैं सिर्फ और सिर्फ प्रश्न बता रहा हूँ, आंसर क्या सही है क्या नहीं है मैं उसके बारे में तो डिस्कस ही नहीं करूँगा बिल्कुल भी।
पंद्रह इन्होंने दिया है महिला साम्राज्य योजना और सोलह दिया है ब्रिटिश इंडिया में सैन्य खर्च, जो प्रश्न रहा होगा आप सभी लोगों का उसके, उसको लेकर के। ये सोलह प्रश्न हैं, ये मान के चलिए आप सभी लोग, अगर इन सोलह प्रश्नों में से आयोग की तो एक आदत आप सभी लोग बेहद अच्छे तरीके से जानते होंगे, जान भी गए होंगे, हम लोग तो भली भांति जान गए हैं, आप सभी लोग अगर ना जान रहे हो तो हम बता दें कि आयोग रिवाइज्ड आंसर की नहीं देता कि जितने आपत्ति पड़े उनमें से कितनों को सही किया उसने, कितनों को गलत किया है। बस हो जाता है उसी में तीन चार पाँच छः जो भी रहता है ज़्यादा से ज़्यादा। और मैं आपको वास्तविकता में बताऊं, बहुत समय बाद मैं ऐसा कोई एग्ज़ाम देख रहा हूं जिसमें इतने प्रश्नों के साथ में आपत्ति जाने को आई हुई है। फिलहाल स्थिति आप सभी लोग की बहुत दयनीय है। आप सभी लोग तो सुधर भी सकते हैं, लेकिन आप सभी लोग कहीं जाने के बाद नहीं सुधर सकते हैं, ये मुझे अच्छे से पता है। फिलहाल ये प्रश्न है जिनकी आपत्ति देनी है, और मैं आपको दिखा देना चाह रहा हूँ कि सोर्स एकदम सही है आपका। मैंने इनसे ये प्रश्न भी किया, चेक कर लें आप एक बार ज़रूर। इनका ऑप्शन है यस सर कहिए तो ऑथेंटिक प्रूफ है, देता हूँ, ज़्यादातर के मेरे पास है, इनके पास काफ़ी प्रूफ भी है। ये इनको मैंने, मैं बहुत दिन से भी इनको नोटिस भी कर रहा हूँ, इनके जो कमेंट रहे हैं वो हमेशा सभ्यतापूर्ण रहे हैं, सारी चीज़ें इनकी अच्छी रही हैं। मैं काफ़ी, मैं हर एक कमेंट अपने चैनल पे नोटिस करता हूँ जो मोस्टली दो से तीन बार अगर आए हुए रहते हैं तो मैं उस चैनल को, उस व्यक्ति विशेष को हमेशा नोटिस करके रख लेता हूँ, ये मेरी आदत है। फिलहाल ये चीज़ें हैं। और रही बात आयोग की तरफ से, अभी इसके रिजल्ट को लेकर के वो भी सूचना मैं दे दूंगा आप सभी लोगों को, बिल्कुल निश्चिंत रहें, अभी से दे दे रहा हूं आप सभी लोगों को। इसका जो रिजल्ट है फरवरी के पहले सप्ताह तक आप सभी लोगों के हाथ में होगा, लेकिन आने वाले समय में जो अपडेट मिलेगी उस हिसाब से भी मैं काम करूँगा, ठीक है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दें। यूपीएसआई का एग्ज़ाम हुआ है, उसका आंसर की भी आ गया है, कट ऑफ को लेकर के लोग परेशान भी हैं, क्या जाएगा कैसे जाएगा, उसकी भी वीडियो मैंने बना दी है, लोग उसको देख सकते हैं। प्रीवियस ईयर की अपेक्षा प्रीवियस ईयर में कितने लोगों ने फॉर्म फिलअप किया था, कितनी सीटें थी, इस बार कितने लोगों ने फॉर्म फिलअप किया, कितनी सीटें हैं, सारी चीज़ें मैंने डिस्कस करके कट ऑफ बता दिया है। अगर एक दो नंबर से आगे पीछे भी कट ऑफ हो जाए तो आप सभी लोग कमेंट कर दीजिएगा। फिलहाल सारी चीज़ें मैं जानता हूँ, समझता हूँ क्या है कैसे है। वीडियो आप सभी लोगों को अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दें, और जो लोग पुराने चैनल पे बने हो सिर्फ सब्सक्राइब करके अगर चैनल को देख रहे हो तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आप सभी लोगों से मिस ना होने पाए। तो जी हाँ दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।